हेलो दोस्तों, मैं नीलिमा स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज के वीडियो का टॉपिक है KBC के STATIC QUIZ। ये जो टॉपिक है इंडियन ART & CULTURE पे है, PART 1 है इसका, high value questions है, तो पूरा वीडियो आप अच्छे से देखिए। और इसके पहले जो मैंने STATIC QUIZ डाले हुए थे उसके 16 पार्ट्स थे और सबका जो PDF है मैंने कंपाइल कर लिया है और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने जो है वो लिंक डाला हुआ है। लिंक पे क्लिक करके आप वो PDF जो है वो download कर सकते हैं। तो हर वीडियो का डिस्क्रिप्शन आप ज़रूर चेक कीजिए और प्लीज़ अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले हर इंटरेस्टिंग जीके रिलेटेड वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलेगी। और प्लीज़ वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसे लगा। तो बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चंस पे। क्वेश्चन नंबर 1 है, who is the sculptor of Sengol? Sengol का मूर्तिकार कौन है? ठीक है, ये जो सेंगोल है जो आप नरेंद्र मोदी जी के हाथों में देख रहे हैं, अभी हाल ही में काफ़ी चर्चा में रहा, तो इसके जो स्कल्प्टर है वो कौन है आपको ये बताना है। ये देखिए सेंगोल है और इसके यहाँ पर एक बुल है जो कि नंदी जी है, तो वो है विमुदी बंगारू शेट्टी। याद रखिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये हाई लेवल क्वेश्चंस में आ सकता है। तो वुमिदी बंगारू शेट्टी है और ये जो है यही है वुमुदी बंगारू शेट्टी, ठीक है, तो याद रखिएगा ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। 1947 में जब अंग्रेज़ों ने भारतीयों को सत्ता हस्तांतरित की तो इस महत्वपूर्ण अवसर का प्रतीक प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को सेंगोल सौंपना था। सेंगोल राजदंड एक लंबी छड़ी जैसी वस्तु है जो चांदी से बनी होती है और सोने से ढकी होती है। इसके शीर्ष पर एक बुल की नक्काशी है जिसे नंदी कहा जाता है। यह इस विचार का प्रतिनिधित्व करता है कि जो व्यक्ति इसे धारण करता है उसे निष्पक्षता और न्याय के साथ शासन करना चाहिए। यह देश के निष्पक्ष और न्यायपूर्ण नेतृत्व के महत्व के बारे में सभी को याद दिलाने के लिए किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि तमिलनाडु में एक प्राचीन साम्राज्य चोला राजवंश से इसका संबंध है। सेंगोल शब्द तमिल शब्द सेमई से लिया गया है, ठीक है, तो याद रखिएगा ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एक एक आप अच्छे से अगर इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं तो ले लीजिए, जिसका अर्थ उत्कृष्टता है। सेंगोल शक्ति और अधिकार के अवतार का प्रतिनिधित्व करता है। सेंगोल समारोह की अवधारणा सी राजगोपालचारी, जिसे राजा जी के नाम से भी जाना जाता है, द्वारा पेश की गई थी। भारत के अंतिम गवर्नर जनरल, जिन्होंने इस चोला वंश के एक प्राचीन समारोह के रूप में वर्णित किया जो सत्ता के हस्तांतरण का प्रतीक था। इसे विमुदी बंगारू शेट्टी ने तैयार किया था।
सेंगोल इलाहाबाद संग्रहालय की नेहरू गैलरी में रखा गया था और अब ये नए सांसद भवन में स्थापना जो है इसकी हुई है। ठीक है, तो जो नए संसद भवन है, इस भवन के तीन मुख्य द्वार हैं, ज्ञान द्वार, शक्ति द्वार और कर्म द्वार। ठीक है, ये याद रखिएगा, ये कभी भी केबीसी में डेफिनेटली पूछेगा। तो ज्ञान द्वार, शक्ति द्वार और कर्म द्वार ये कहाँ पर है? अभी के जो नए संसद भवन बना है वहाँ पर। Question number two, Mohinder Pratap Chand is a famous poet of which language? Mohinder Pratap Chand एक प्रसिद्ध कवि है, उनकी काव्य भाषा क्या है? तो उनकी जो काव्य भाषा है वो है उर्दू, याद रखिएगा। भारतीय कवि और लेखक मोहिंदर प्रताप चंद ने भारत में उर्दू भाषा और साहित्य के उपयोग को प्रोत्साहित किया। कुरुक्षेत्र विद्यालय में जहां उन्होंने 26 वर्षों तक शिक्षक प्रभारी के रूप में कार्य किया, उन्होंने बज़्म अदब एक साप्ताहिक संगठन उर्दू अध्ययन को विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रम में शामिल किया है। Question number three, Mardani Jhumar is performed by dash to celebrate the happiness of the harvest season. Mardani Jhumar फसल के मौसम की खुशी मनाने के लिए डैश द्वारा किया जाता है। तो जो मर्दानी झूमर है वो मेन द्वारा, मतलब कि पुरुषों द्वारा किया जाता है। मर्दानी झूमर, ठीक है, जिसे मर्दाना झूमर भी कहा जाता है, भारतीय राज्य झारखंड, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में पुरुषों का एक नृत्य है। तो मैं इसको एनलार्ज करके बताती हूँ। यह झारखंड का लोक नृत्य है। पुरुषों द्वारा फसल के मौसम की खुशी मनाने के लिए मर्दानी झूमर किया जाता है। पुरुष घुंघरू पहनते हैं और एक दूसरे का हाथ पकड़कर पकड़कर गोल घेरे में नृत्य करते हैं। इस, इस नृत्य में जो वाद्य यंत्र यूज होता है वो है मंदार, नगारा, ढाक और शहनाई या बंसी। क्वेश्चन नंबर फोर, मोट की मस्जिद वॉज बिल्ट बाय हुम? मोट की मस्जिद का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ था? तो वो हुआ था सिकंदर लोदी के शासनकाल में, मोट की मस्जिद। ठीक है, याद रखिएगा मोट की मस्जिद। ये देखिए इसका फोटो दिखाती हूँ। और मोट, मोट तो सबने देखा होगा। ये देखिए ये मोट है, एक तरीके की दाल। तो इसके कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। मोट की मस्जिद का निर्माण 1505 में सिकंदर लोदी के शासनकाल के दौरान प्रधानमंत्री वजीर मियाँ भोइया द्वारा किया गया था। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छे से इसकी स्टडी कीजिएगा, ठीक है।
सिकंदर लोदी लोदी वंश का दूसरा शासक था जिसने दिल्ली सल्तनत पर शासन किया। उन्हें दिल्ली और दिल्ली के विभिन्न स्मारकों और इमारतों के निर्माण सहित वास्तुकला में उनके योगदान के लिए जाना जाता है। मोट की मस्जिद को लोदी काल की उल्लेखनीय वास्तुशिल्प उपलब्धियों में माना जाता है। Question number five, Matki is a popular folk dance of which of the following states? मटकी निम्नलिखित में से किस राज्य का लोकप्रिय नृत्य है? तो यह है मध्य प्रदेश का। ये देखिए मटकी। तो मध्य प्रदेश के खानाबदोश जनजातियों द्वारा मटकी नृत्य शैली विकसित की गई। अब कुछ दूसरे जो स्टेट्स हैं उनके भी हम देख लेते हैं, जैसे असम। असम का है बिहू, नागा नृत्य, खेल गोपाल, नटपूजा, महारस, डोंगी, झुमुरा, होबजनाई। मध्य प्रदेश आड़ा, खड़ा नाच, सेल भदोनी, मांच, फूलपति, गीड्रा। बिहार का बखो बखैन, समा चकवा, विदेसिया, जटा जतिन, पवरिया। राजस्थान का घूमर, चक्री, गणगौर, चांग, कालबेलिया। तो ये अगर आप जो है इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं तो ले लीजिए और अच्छे से इसका रट लीजिए, क्योंकि ये डेफिनेटली कहीं ना कहीं पूछा जाता है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। In which of the following state of India is the Moatsu festival celebrated? Bharat में निम्नलिखित में से किस राज्य में मोत्सु उत्सव मनाया जाता है? तो वो मना मनाया कहाँ जाता है? नागालैंड में। ये देखिए मोत्सु उत्सव, मोत्सु फेस्टिवल। नागालैंड की एओ जनजाति का एक ऐसा ही खास त्यौहार है जिसे मोत्सु उत्सव के नाम से जाना जाता है। यह त्यौहार खेतों में बीज बोने के बाद मनाया जाता है। जनजाति के पुरुष और महिलाएं बड़ी बाहरी आग के आसपास इकट्ठा होते हैं और पारंपरिक नृत्य करते हैं। पूर्वोत्तर राज्य के कुछ और हम महत्वपूर्ण जो राज्य उत्सव है वो देख लेते हैं। नागालैंड जो है, नागालैंड का हॉर्नबिल फेस्टिवल, मोत्सु फेस्टिवल, सेक्रेनिय महोत्सव, अरुणाचल प्रदेश लोसर महोत्सव, द्री महोत्सव, सोंग फेस्टिवल और रेह फेस्टिवल। मिजोरम चापचरकुट, मीमकुट, पावलकुट। मेघालय का खासी महोत्सव, वांगला महोत्सव, रानीकोर महोत्सव। असम बिहू, माजुली महोत्सव, असम चाय महोत्सव, अम्बुबाची महोत्सव। तो इसका भी अगर आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे तो बहुत अच्छा होगा। ये कभी ना कभी डेफिनेटली पूछा जाता है केबीसी में, तो प्लीज़ इसका भी आप जो है वो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Question number 7, Kelucharan Mohapatra was an exponent of which of the following categories of dances? Kelucharan Mohapatra निम्नलिखित में से किस नृत्य श्रेणी के प्रतिपादक थे? ये देखिए, यह है केलुचरण मोहपात्रा और ये उड़ीसी dance के है। ओडिसी संगीत नाटक अकादमी द्वारा मान्यता प्राप्त भारत के 8 शास्त्रीय नृत्यों में से एक है। ठीक है, तो याद रखिएगा, इनका नाम भी याद रखिएगा, केलुचरण मोहपात्रा। ओडिसी एक प्रमुख प्राचीन भारतीय शास्त्रीय नृत्य है जिसकी उत्पत्ति भारतीय राज्य उड़ीसा में हुई थी। उड़ीसा के प्रसिद्ध नर्तक है सुजाला महापात्रा, केलुचरण महापात्रा, रजनीकांत महापात्रा, गंगाधर प्रधान आदि। केलुचरण महा-, महापात्रा, इनके फैक्ट्स भी देख लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो केलुचरण महापात्र उड़ीसा से पद्म विभूषण प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति है। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नृत्य राज के प्रसिद्ध कलाकार हैं। और हम कुछ और, अ, प्रसिद्ध जो, अ, डांसर्स हैं तो वो देख लेते हैं, जैसे कि भरतनाट्यम कहाँ का है? तमिलनाडु। कुछ फेमस वहाँ के डांसर्स देख लेते हैं जो भरतनाट्यम करते हैं, रुक्मणी देवी अरुंदेल, बाल सरस्वती, पद्मा सुब्रमण्यम आदि। ठीक है, तो कुचिपुड़ी जो है वो है आंध्र प्रदेश का। तो वहाँ की जो फेमस डांसर है, कुचिपुड़ी डांसर है शोभा नायडू, राजा और राधा रेड्डी, यामिनी रेड्डी, अरुणिमा कुमार आदि। सत्रिय जो है, सत्रिय कहाँ का है? असम का है। तो असम का है रंजू मोनी, श्रीमंत शंकरदेव आदि। तो याद रखिएगा, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। भरतनाट्यम जो है, ये जो है, ये है रुक-, रुक्मणी देवी अरुंदले। ये देखिए, वह भारतीय इतिहास की पहली महिला थी जिन्हें राज्यसभा के सदस्य के रूप में नामित किया गया था। तो याद रखिएगा, इम्पोर्टेंट पॉइंट है। कुचिपुड़ी जो है वो है ये शोभा नायडू। और कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले में एक गांव का नाम है। ठीक है, कुचिपुड़ी जो है ये गांव के नाम, आ, से पड़ा हुआ है। Question number 8, which of the following state has the famous Nabakalebara festival? निम्नलिखित में से किस राज्य में प्रसिद्ध नबकलेबारा उत्सव मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है उड़ीसा में। ये देखिए, नबा कालेबारा।
उड़ीसा में प्रसिद्ध नवकलेबारा उत्सव मनाया जाता है। यह उड़ीसा के जगन्नाथ मंदिर से जुड़ा है। गजपति रामचंद्र देबा, याद रखिएगा नाम, गजपति रामचंद्र देबा को नवकलेबारा उत्सव का संस्थापक माना जाता है। देवताओं को एक विशेष प्रकार की नीम की लकड़ी से बनाया जाता है जिसे दारू ब्रह्मा के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, याद रखिएगा। भारत के कुछ महत्वपूर्ण त्योहार और राज्य उत्सव देख लेते हैं, जैसे कि पश्चिम बंगाल। ठीक है, पश्चिम बंगाल दुर्गा पूजा, डोल पूर्णिमा। त्रिपुरा जो है वो गरिया पूजा और खर्ची त्योहार, नीरमहल त्योहार। सिक्किम का फांग लहसबोल, दुपका टेशी, बमचू। Question number 9, the famous Ganga Sagar Mela, an annual fair is held in which state of India? प्रसिद्ध गंगा सागर मेला एक वार्षिक मेला भारत के किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो वो किया जाता है वेस्ट बंगाल में। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, हाई लेवल क्वेश्चंस के लिए पूछे जा सकते हैं, तो अच्छे से इसकी स्टडी कीजिएगा। art and culture पे हैं और इसका PDF भी मैं जल्दी ही अपलोड करूंगी, तो वो आप download कर सकते हैं। गंगा सागर मेला भारत का एक धार्मिक त्यौहार है जो भारत के पश्चिम बंगाल राज्य में सागर द्वीप, सागर द्वीप पर मनाया जाता है। कुछ और मेले देख लेते हैं। कंपिल मेला, कंपिल मेला जो है वो जैनियों का एक मेला है। कंपिया भारतीय राज्य उत्तर प्रदेश में स्थित है। कंपिल एक प्राचीन ऐतिहासिक नगर है और इसका उल्लेख महाकाव्यों में भी मिलता है। यह स्थान पहले राजा द्रुपद की राजधानी था। कंपिल तेरहवें तीर्थंकर ब्राह्मण विमलनाथ का जन्म स्थान है, तो याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। बटेश्वर मेला, बटेश्वर के स्थान का नाम उस स्थान के पीठासीन देवता बटेश्वर महादेव से लिया गया है जो देवताओं को समर्पित है। ठीक है, बटेश्वर शहर 108 मंदिरों के लिए भी प्रसिद्ध है जो विभिन्न देवताओं को समर्पित है। बटेश्वर मेला कार्तिक और अग्रहायन के महीनों में आयोजित किया जाता है। बलिया मेला, यह मेला महर्षि भृगु के शिष्य दरदर मुनि के सम्मान में प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है। यह भारत का दूसरा सबसे बड़ा पशु मेला है, याद रखिएगा बलिया मेला। देवी पाटन मेला जो है, देवी पाटन मेला देवी पाटन मंदिर तुलसीपुर में मनाया जाता है, जो जिला मुख्यालय से लगभग 25 किलोमीटर दूर है बलरामपुर से। यहाँ माँ पट्टेश्वरी का मंदिर है और देवी पाटन के नाम से जाना जाता है। यह मंदिर माँ दुर्गा के प्रसिद्ध 51 जो 51 शक्तिपीठों में से एक है। कहा जाता है कि माता सती का दाहिना कंधा जो है, याद रखिएगा दाहिना कंधा यहाँ गिरा था, इसलिए यह शक्ति में से एक है, पीठ और देवी पाटन कहा जाता है। Question number 10, Thangta martial art is from which state? Thangta एक मार्शल आर्ट फॉर्म है जो भारत के किस राज्य से जुड़ा है? तो वो जुड़ा है मणिपुर से। याद रखिएगा, मणिपुर से जुड़ा है। तो कुछ martial arts देख लेते हैं, जैसे थांगटा है, गतका पंजाब का है, कलरीपयट्टू जो है वो है केरला, और मलखम जो है वो है मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र से। तो याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Question number 12, Lalit Kala Akademi was inaugurated by which minister? Lalit Kala Akademi का उद्घाटन किस मंत्री ने किया था? तो वो किया था मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने। ठीक है, याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ललित कला अकादमी का उद्घाटन 5 अगस्त 1954 को तत्कालीन शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद द्वारा नई दिल्ली में किया गया था। यह भारत सरकार के सांस्कृतिक मंत्रालय के अंतर्गत आता है। इसका मुख्यालय रविंद्र भवन दिल्ली में स्थित है और अभी जो वर्तमान में जी किशन रेड्डी जो है वो सांस्कृतिक मंत्रालय जो है वो संभाल रहे हैं। तो याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पे। In whose reign miniature painting like Ragamala, Rasik Priya Geet Govind, Ramayana etcetera were made? Ragamala, Rasik Priya Govind, Geet Govind, Ramayan आदि लघु चित्र किसके शासनकाल में बनाए गए थे? तो वो बनाए गए थे राणा जगत सिंह प्रथम। ये देखिए, गीत गोविंद पहाड़ी पेंटिंग है ये। रंगमाला, रसिक प्रिय गो-, गीत गोविंद, रामायण जैसे आदि लघु चित्र इस काल में बनाए थे। प्रमुख चित्रकार साहबदीन और मनोहर, ठीक है, याद रखिएगा। जगत सिंह के महल में चित्रों की ओवरी नामक एक कला विद्यालय स्थापित किया गया था, जिसे तस्वीरी कारखानों के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 14, बारी ऑर्नामेंट इज वोन। बाड़ी का आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो बारी जो है वो पहना जाता है नोज में, नाक का आभूषण है। नाक में बारी आभूषण पहना जाता है। राजस्थान की महिलाओं की वेशभूषा बहुत ही रंगीन और कलात्मक होती है, ठीक है। तो तगादी आभूषण जो है वो कमर में पहना जाता है। इसके अलावा राजस्थान की महिलाएं भी कमर में करधनी आदि आभूषण पहनती है। तो याद रखिएगा, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या PDF, अ, का लिंक दूंगी तो आप डाउनलोड कर सकते हैं, तो इसकी स्टडी आप अच्छे से कर सकते हैं। कानों में टोटी ज्वेलरी पहनते हैं, याद रखिएगा। हाथ में गोखरू, ये देखिए ये गोखरू है, ये जो है इसे गोखरू कहते हैं।
ये हाथ में पहना जाने वाला एक विचित्र कड़ा है। और भी बहुत सारे आभूषणों के नाम हैं, तो आप जो है अगर PDF download करेंगे तो आप अच्छे से इसकी स्टडी कर लीजिए। Question number 15, which is the only one Jyotirlinga which has 3 faces? ऐसा कौन सा ज्योतिर्लिंग है जिसके 3 मुख है? ये देखिए, ब्रह्मा, विष्णु और महेश। तो ये जो है ये त्र्यंबकेश्वर, नासिक, महाराष्ट्र। त्र्यंबकेश्वर मंदिर 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक है जिसके 3 मुख है, भगवान ब्रह्मा, भगवान विष्णु और भगवान महेश। पवित्र नदी गोदावरी का उद्गम त्र्यंबक के पास से होता है। कुशावर्त कुंड मतलब पवित्र तालाब भी, अ, मंदिर परिसर में स्थित है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए और प्लीज़ डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कीजिए, वहाँ पर PDFs के लिंक है, आप download कर सकते हैं। इसके जो प्रीवियस STATIC QUIZZES है उसके पी-, अ, जो PDF है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, उसके लिंक्स, तो क्लिक करके आप देख सकते हैं। और इसका जो सेकेंड पार्ट है STATIC QUIZ का high value questions, वो मैं, अ, नेक्स्ट वीडियो पे अपलोड करूँगी। तो प्लीज़ मेरा जो चैनल है सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसे लगा और कंटेंट आपको कैसे लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए bye, take care, all the best and stay safe.